कुछ पर संब्सक्राइब करें दो कॉल पर से बैज बाइन था किसे हैं आप सभी आई होप आप सब अच्छे होंगे स्वस्त होंगे मस्त होंगे और मैं भी अच्छी हूँ तो चलिए गईस आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं काफी दिन हो गए थे मतलब हम लोग को इस दिन का इंदजार था कि कब आएगा वो दिन जिस दिन हम घर में पूजा पार्ट करना स्टार्ट कर देंगे क्योंकि बि होगा कि घर में दिया बाती करना भूती जादा जरूरी है जिससे घर में सक्रात्मा कुर्चा बनी रहती है अगर घर में हम दिया बाती करते हैं घंटी संक बजाते तो इससे सक्रात्मा कुर्चा घर में बनी रहती है तो वस इसलिए हम लोग को बिना पूजा किये हुए ऐ कब आएगा वो दिन जिस दिन हम पूजा पाट करना स्टार्ट करेंगे तो फाइनली वो दिन आगे है जिस दिन मतला सक्रांतत का दिन है उसी दिन से हम लोगों ने पूजा करना स्टार्ट कर दिया था क्योंकि हम लोगों को पहले ही महां से एक मेल होता है जो सब के लिए आय सबस aspiring in Laura step Wow कि नहीं मातरानी को मातरानी को वह से उठा नहीं सकते तो बस इस ले मूर्तियों जो भी मातरानी की मूर्तियां थी सबको अच्छे से गंगा जल से साफ की और उसके बाद सारी मतल़ इस वहां की मुर्तिया थी है, हमारे पास सबको मैंने अच्छे से साफ की और ओहां पे दिया बाती, तब हम लोगों ने स्टार्ट करें, पहले मंदिर को अच्छे से क्लीन कर दिया था, क्योंकि काफी दिन हो गए थे मतब आप लोग मान के चलो च्छह मईने हम लोगों को हो गया था हम लोगों ने दिया बाती नहीं करी हुई थी तो बस इसलिए मैंने आज मंदिर को साफ सुत्रा बिल्कुल चमका के और उसके बाद हम लोगों ने पाड़ पूजा करी तो फिलाल ममी अभी नहाने क लग elli खुछा के और में मंदिर में लगी हूँ क्योंकि सुबह उर्ते ही सीरह हम लोग चाय पानी कर तके चाई हुई हम लोगों ने और मैं सब अपने काम पे लगे में वह तो सबसे पहला काम जो था आज वो मंदिर को साफ करने का था तो बस इसलिए पूरी मंदिर को अच्छे से साफ किया गंगा जल से और आज से ही हम लोग अब दिया बाती करना स्टार्ड करेंगे वैसे तो 6 महीने जो हमने पाड़ पूजा नहीं करिये और जिन भगवान के हम चाया बनी हुई थी तो इसलिए सब भगवान की किरपा से सब ठीक ठाकता नर्सिंग भगवान की किरपा से सब ठीक ठाकता माता रानी भूले नास सब की किरपा से सब ठीक ठाकता तो वस आज जो चिंता थी वस वही थी कि जरह हम पाड़ पूजा घर में स्टार्ड कर दे तो ज़रा घर में सुकसांती बनी रहती है तो बस आज से हम लोगों ने पाट पूजा श्टार्ट कर दिया है और सबसे पहले मैंने मतलब जो मंदिर के बरतन हैं हम लोग के जिसमें हम पूजा पाट करते हैं वो बरतनों को पहले सुबह उपते ही सबसे पहले उनको धुए है साफ किये हैं बिल्कुल और थोड़ी धूप आ रही थी तो मैं जोज़र तब तक वो सूख जाएंगे और उसके बाद ममी ना ने कले जा रही है तो वो सीधा अपना पूजा उजा करने लग जाएंगे तो चलिए यहां पर मेरी मंदिर बिल्कुल साफ सुत्री हो गई है औ बाद मंदिर कंभा है इनको साफ और बिल्कुल सम गए तो बस इनको मंदिर में लगा दूंगी तो गोरी मेरा मंदिर का जितना भी साफ सुत्री हो गई और इसके बाद मैं नहाना दोना करूंगे पर उससे पहले मैंने सुचा एक कप चाइ बना दूने ममी के लिए क्योंकि ममी नहाने जा रहे कि उनके बाद वो पूजा पार्ट करेंगे तो मंदिर मेरी रेडियो गई जब तक तो बस उसके बाद में कीचन में आ गई थी और मैं में मसीन में लगा दिया है और जब तक घी बनने के लिए मलाई अच्छे से फैटेंगे मसीन तब तक मैं अपने चाई वे पी लेंगे और ममी को भी दे दूँए तो बस एक कप में चाई रखी और मुझे तो थोड़ी सी चाई होती है चाई क्योंकि बार बार चाई पीने स सबसे ज़्यादा काम रहता है पर और दिन के मुकाबले मेरे पास आज ज़्यादा काम है मॉनिंग में क्योंकि आज हम लोगों कि ने अपना घर में पार्ट पूजा भी करनी है तो बस अब जो ममी का रूम है उसको भी अच्छे से साफ करना था मुझे और जो मंदिर है वह आज काम जादा हो गया था इसलिए मॉनिंग में जल्दी उठके पहले मैंने अपने कामों को धीरे धीरे करके निपटाया है और जैसी मंदिर साफ करके मैं आई हूं तो थोड़ा थक लगी तो मैंने चाई बनाई है क्योंकि चाई पीके कहते हैं कि थकान हम दोगों की हो गई है और बस अब जितना भी घी बना हुआ है उनको काली कड़ाई में निकाल के रख दूंगी और उसके बाद जितनी भी छांज रहेगी आज दिन में उसकी कड़ी बना दूंगी मैं और क्यूंकि बच्चों को कड़ी पकोड़ा बहुत पसंद है और रावत जी को सब गल आने के लिए रख दूंगी मैं क्योंकि घी तो मुझे तब इसलिए बनाना था क्योंकि आज कुनाल भी आने वाला है दैरदुन से तो बस घी हम लोगों का खतम हो रहा था और वो बिना घी के डाल चावल हो गया या रोटी नहीं खाता है तो बस इसलिए मुझे घी जानन बच्深 के त्रफ यह जाता है कि बच्चों की अच्छा लगता तो आज यह बनाऊंगी बच्चों को वो अच्छा की बारा था तो अछा है फ्यूटी में यह रहता है कि लिजस दें घी मिन घ्हकर रहे लिए और यृवार से झाली को जैसे ही लेमने घ्र नंद में तो हमें बार-बार धूं के ही गलाना चाहिए क्योंकि उसमें नीतों छांच की इसमें लाती है तो बस यहां पर घी को मैंने जो मतलब यह मक्षन है उसको अच्छे से साफ पानी से साफ करके और गलाने लिए रग दिया था तो बस यहां पर आप देख सकते हैं घी मेरा बनने किछण का मेरा काम हुआ कुकिंग का और अपने अपने काम पर लग जाओंगे जो मानिग के MK के काम होते हैं उनको कर दूँगे तो चलिए सबसे पहले अपने बैड को अच्छे से बना लुँझे क्योंकि रूम में सबसे पहले बैड को ही अच्छे से में में कोवर करती हूँ की तकी बैड हमारा साफ सुत्र रह cleaner तो पूरा रूम साफ सुत्रा रहता है और उसके बार में अपने और काम करने स्टार्ड कर दूंगे क्योंकि आज सब काम मुझे खुदी ही करना है क्योंकि रावजी को डूटी चले गए हैं और बच्चे जो धुरुव है वो कुनाल को लेने के लिए देरदुन जा रखा है गाड़ी से और मम्मी हैं तो मम्मी से काम नहीं होता है तो मुझे अंदर भार दोने तरफ समालना पड़ रहा है तो चले गाइस काफी टैम लगेगा मुझे सफाई करने में इसलिए अपनी वीडियो को यहीं पर एंड करूंगी और अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आए तो ल